नमस्कार दोस्तों, आप सबका एक बार फिर से स्वागत है हमारे YouTube channel Bound To Education में। हम झारखंड के भूगोल का सीरीज़ कर रहे हैं और झारखंड के भूगोल के सीरीज़ का यह तृतीय पार्ट होगा। इससे पहले मैंने दो लेसन्स के वीडियोस, उनके लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखे हैं। अगर आपने उन्हें नहीं देखा है तो वहाँ से जाकर देख सकते हैं, क्योंकि हमारे जो लेसन्स होते हैं एक दूसरे से कनेक्टेड होते हैं और इस लेसन को समझने के लिए आपको उन दो लेसन्स की ज़रूरत पड़ेगी। तो आज के लेसन में हम लोग पढ़ेंगे झारखंड के प्रमंडल के बारे में। तो आज हम लोग क्या-क्या पढ़ेंगे, सबसे पहले देखेंगे कि प्रमंडल किसे कहते हैं। उसके बाद हम लोग जानेंगे कि झारखंड में कितने प्रमंडल हैं। उसके बाद झारखंड के सबसे बड़े तथा सबसे छोटे प्रमंडल के बारे में जानेंगे। फिर झारखंड के प्रमंडलों के मुख्यालय कहाँ-कहाँ स्थित है, इनके बारे में अध्ययन करेंगे। उसके बाद जो महत्वपूर्ण प्रश्न बन सकते हैं एग्ज़ाम से रिलेटेड, उनके बारे में हम लोग जानकारी हासिल करेंगे। उसके बाद हर दिन की तरह मैं आपको एक प्रश्न दूंगा जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। तो चलिए आज के टॉपिक को शुरू करते हैं। तो देखते हैं कि झारखंड प्रमंडल किसे कहते हैं। भारत के राज्यों में प्रशासनिक व्यवस्था को बनाए रखने के लिए एक बड़ा क्षेत्र होता है जिसमें कई जिले या मंडल शामिल होते हैं, प्रमंडल कहलाते हैं। आमतौर पर इसके अंतर्गत कई मंडल आते हैं। इसका नियंत्रण आयुक्त के हाथ में होता है और वे राज्य के विभागीय सचिव को रिपोर्ट करते हैं। अर्थात प्रमंडल एक ऐसा बड़ा क्षेत्र होता है जिसमें बहुत सारे जिले शामिल होते हैं। इसको और भी अच्छी तरह से समझने के लिए हम इस प्रकार से समझ सकते हैं। बहुत सारे गांव मिलके एक पंचायत बनता है, फिर बहुत सारे पंचायत मिलके एक प्रखंड बनता है, बहुत सारे प्रखंड मिलके एक अनुमंडल बनता है, फिर बहुत सारे अनुमंडल मिलके एक जिला बनता है, फिर बहुत सारे जिला बन मिलके क्या बनता है, एक प्रमंडल बनता है। तो समझ में आया कि प्रमंडल किसे कहते हैं। प्रमंडल में दो से ज़्यादा जिले होते हैं, ठीक है। फिर बहुत सारे प्रमंडल मिलके एक राज्य बनता है, फिर अंत में देश बनता है, ठीक है। उसके बाद हम लोग देखते हैं कि झारखंड में कितने प्रमंडल है। तो देखिए, जब राज्य का पुनर्गठन नहीं हुआ था तो झारखंड में कितने प्रमंडल थे? झारखंड में बस चार ही प्रमंडल थे। कौन कौन सा? ये रहा पलामू प्रमंडल, उसके बाद ये उत्तरी छोटा नागपुर प्रमंडल था, और ये जो टोटल एरिया था ये था दक्षिणी छोटा नागपुर का, और ये वाला ऊपर वाला जो एरिया दिख रहा है ये था संथाल परगना का। तो उस समय कोल्हान प्रमंडल का कोई भी नामो निशान नहीं था, ठीक है। फिर जब राज्य का पुनर्गठन हुआ उस समय उसके बाद कोल्हान प्रमंडल कोल्हान प्रमंडल का निर्माण हुआ। देखिए, जिसमें से अभी कितना प्रमंडल हो गया, अभी पांच प्रमंडल हो गया। कौन कौन सा? पलामू प्रमंडल हो गया, ये रहा उत्तरी छोटा नागपुर प्रमंडल, ये एरिया संथाल परगना प्रमंडल, फिर ये दक्षिणी छोटा नागपुर प्रमंडल, और यहाँ से जो एरिया क्या हुआ, ये कट के कोल्हान प्रमंडल बन गया। पहले ये दक्षिणी छोटा नागपुर प्रमंडल का ही हिस्सा हुआ करता था, लेकिन इसको अलग कर दिया गया। और सबसे नवीनतम जो प्रमंडल, अगर आपके प्रश्न में कभी आएगा कि सबसे नवीनतम प्रमंडल कौन सा है, तो आपको जवाब देना है सबसे नवीनतम प्रमंडल है कोल्हान प्रमंडल। जब राज्य का पुनर्गठन नहीं हुआ था उससे पहले सबसे बड़ा झारखंड का प्रमंडल कौन सा था? सबसे बड़ा झारखंड का प्रमंडल दक्षिणी छोटा नागपुर प्रमंडल था, क्योंकि ये टोटल एरिया दक्षिणी छोटा नागपुर प्रमंडल का था। लेकिन अभी वर्तमान में सबसे बड़ा प्रमंडल कौन सा है? उत्तरी छोटा नागपुर प्रमंडल क्या है? सबसे बड़ा प्रमंडल है। ठीक है, सबसे छोटा प्रमंडल कौन सा है? सबसे छोटा प्रमंडल है पलामू प्रमंडल। ठीक है, उसके बाद सबसे नवीनतम प्रमंडल कौन सा है? सबसे नवीनतम प्रमंडल हम लोग जानते हैं कौन सा है? सबसे नवीनतम प्रमंडल है कोल्हान प्रमंडल। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। हम जब इन प्रमंडल के बारे में डिटेल से अध्ययन करेंगे, एक एक प्रमंडल के बारे में मैं एक एक लेसन बनाऊंगा, उस समय हम लोग इन प्रमंडल के गठन के बारे में बात करेंगे, उनके राज्यों का पुनर्गठन के बारे में बात करेंगे और उनके आ, उनके जिलों का निर्माण कब कब हुआ उन सब के बारे में अध्ययन करेंगे। फिर हम लोग देखते हैं कि अगर इन प्रमंडल को एक ट्रिक की सहायता से याद करना चाहे तो वो हम लोग का ट्रिक बन के आता है कोपला का एसपी एनएस नागपुरी है। कोपला मान लीजिए कोई क्षेत्र का नाम है, वहाँ का एसपी का नाम क्या है? एनएस नागपुरी है। ठीक है, अगर को से देखें तो को से क्या हो गया? को से कोल्हान हो जाएगा, कोल्हान प्रमंडल। प्ला से हो जाएगा पलामू प्रमंडल, पलामू प्रमंडल हो जाएगा। उसके बाद एसपी से क्या हो गया? एसपी से संथाल परगना हो गया, संथाल परगना प्रमंडल हो जाएगा। और एनएस से, एन से नॉर्थ और एस से साउथ और नागपुरी मतलब छोटा नागपुर। ठीक है, तो उत्तरी और दक्षिणी छोटा नागपुर प्रमंडल हो जाएगा। इस प्रकार आप ट्रिक की सहायता से इन पांचों प्रमंडल को याद कर सकते हैं। फिर हम लोग देखते हैं कि इन पांचों प्रमंडल में कितने, किस प्रमंडल में कितने जिले हैं। ठीक है, तो हम लोग के जो पांच प्रमंडल है वे हैं उत्तरी छोटा नागपुर प्रमंडल, दक्षिणी छोटा नागपुर प्रमंडल, संथाल परगना प्रमंडल, फिर पलामू प्रमंडल। तो उत्तरी छोटा नागपुर प्रमंडल में कितने जिले हैं? उत्तरी छोटा नागपुर प्रमंडल में सात जिले हैं। दक्षिणी छोटा नागपुर प्रमंडल में कितने जिले हैं? पाँच जिले हैं। संथाल परगना में कितने जिले हैं? छः जिले हैं। पलामू प्रमंडल में कितने जिले हैं? तीन जिले हैं। और कोल्हान प्रमंडल में भी तीन जिले हैं। ठीक है, तो इनको आप याद रखिएगा कि उत्तरी छोटा नागपुर सात जिले, दक्षिणी छोटा नागपुर पाँच जिला, संथाल परगना छः जिला, पलामू प्रमंडल तीन जिला और कोल्हान प्रमंडल में तीन जिले हैं। मैं इन सब इन जिलों के बारे में डिटेल से अगले चैप्टर में अध्ययन करवाऊंगा।
उसके बाद देखते हैं कि इन प्रमंडलों का मुख्यालय कहाँ कहाँ स्थित है। तो देखिए, जो उत्तरी छोटा नागपुर का प्रमंडल का है, उत्तरी छोटा नागपुर प्रमंडल का कहाँ स्थित है? हजारीबाग में स्थित है। दक्षिणी छोटा नागपुर प्रमंडल का मुख्यालय कहाँ स्थित है? रांची में। संथाल परगना का कहाँ स्थित है प्रमंडल का मुख्यालय? दुमका में। फिर पलामू प्रमंडल का मुख्यालय कहाँ स्थित है? डाल्टनगंज, जो आजकल मेदिनीनगर के नाम से भी जाना जाता है। कोल्हान प्रमंडल का कहाँ स्थित है? चाईबासा। तो इन सबको आपको ध्यान रखने हैं, ठीक है। तो चलिए आगे देखते हैं कि जो भी हम लोगों ने अध्ययन किया इन सब आ, से रिलेटेड कौन-कौन से महत्वपूर्ण प्रश्न बन सकते हैं, उन सब के बारे हम में हम लोग चर्चा करेंगे, ठीक है। देखिए, सबसे नवीनतम प्रमंडल कौन सा है? तो मैंने आपको बताया कि सबसे नवीनतम प्रमंडल कौन सा है? कोल्हान प्रमंडल, ठीक है। राज्य पुनर्गठन के पहले सबसे बड़ा प्रमंडल कौन सा था? तो राज्य पुनर्गठन जब नहीं हुआ था उस समय कौन सा सबसे बड़ा प्रमंडल था? दक्षिणी छोटा नागपुर, ठीक है। वर्तमान में सबसे बड़ा प्रमंडल कौन सा है? वर्तमान में सबसे बड़ा प्रमंडल है उत्तरी छोटा नागपुर, क्योंकि इसमें सात जिले हैं और ये सबसे ज़्यादा सबसे बड़ा प्रमंडल है, ठीक है। फिर देखते हैं दक्षिणी छोटा नागपुर प्रमंडल में कितने जिले हैं? तो हम लोग जानते हैं दक्षिणी छोटा नागपुर प्रमंडल में कितने जिले हैं? पाँच जिले हैं। कोल्हान प्रमंडल का मुख्यालय कहाँ है? हम लोग अच्छी तरह से जानते हैं, चाईबासा में है। संथाल परगना प्रमंडल में कितने जिले हैं? संथाल परगना प्रमंडल में छः जिले हैं। फिर झारखंड में कुल कितने प्रखंड हैं? तो इसका आप अलग-अलग किताब में अलग-अलग संख्या देख सकते हैं, लेकिन अगर आप न्यूज़पेपर पढ़ते हैं तो आपको पता होगा कि वर्तमान में कितना प्रखंड है, दो सौ चौंसठ प्रखंड है, ठीक है। तो पिछले क्वेश्चन में मैंने जो वीडियो, पिछले वीडियो में मैंने जो क्वेश्चन पूछा था उसका आंसर मैं बता दूंगा। झारखंड की गंगा किस जिले से गुजरती है? गंगा नदी किस जिले से गुजरती है झारखंड में? तो वो आंसर हो जाएगा साहेबगंज, ठीक है। जो आज का प्रश्न है आप लोगों के, के लिए, तो आज का प्रश्न इस प्रकार होगा, लावालोंग अभ्यारण्य झारखंड के किस जिले में स्थित है? ठीक है, और आपका ऑप्शन होगा चतरा, दुमका, गुमला या लातेहार। ये सब आपके ऑप्शन हो जाएंगे। आपको अगर इसके बारे में पता होगा आप इसका डिटेल से लिखेंगे और इसका जवाब कमेंट बॉक्स में देने की कोशिश करें। धन्यवाद हमारे वीडियो देखने के लिए, और अगर आपको अच्छा लगे तो इसे सब्सक्राइब कर दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा और बेल का जो बटन है उसे प्रेस कर दीजिएगा। धन्यवाद।